So, Hello Guys, Mausai Zaini, एक पर फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे चैनल Tech Boy Zaini में So, guys, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आ हूँ Vivo Y30 और आगी इस वीडियो में आप सभी लोगों इस फोन के स्पेसिफिकेशन्स और सैटिंग्स है उन सब के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ So, guys, अगर आप लोग इंट्रस्टेड है तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रही है और अगर आप लोग चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए साथी बेल आइकन को प्रेस कीजे ताकि जो भी लेटस्ट अप्डेट्स है हमारे चैनल की वो आप लोगों तक सबसे पहले पोस्ट के और गाईज अगर आप लोगों को वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक जरूर कीजेगा सो वाईज यहां पर हमारे पास है वीवो वाई 30 का प्यारासा बोक्स और बोक्स के पीछे कुछ फोन के में हाइलेट्स लिखी हुई है और गाईज यह जो वेरियंट हमारे पास अवेलेबल है 4GB RAM and 128GB स्टोरिज में है और सिर्फ यह सिंगल वेरियंट आप लोगों को मार्केट में मिलने वाला है और यह ओफ लाइन और ओल्लाइन दोनों ही मार्केट में अवेलेबल है तो चलिए अब हम जल्दी से box को open करते हैं और देखते हैं हमें क्या कुछ phone के साथ मिलने वाला है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में हमें कुछ booklets, SIM ejector tool और एक decent quality का phone cover देखने को मिल जाता है और इससे आगे हम चलते हैं तो यहाँ पे हमारा phone आ जाता है और फोन को अभी के लिए हम side में रखते हैं और चलते हैं इससे आगे तो यहाँ पे हमें 10W का normal charging adapter देखने को मिल जाता है साथ में type C की charging data cable तो गैस चलिए भी हम जल्दी से phone को wrap कर लेते हैं और phone के overlooks के बारे में discuss करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो phone का जो back side है काफी shiny है काफी premium और glossy look हमें provide करता है और यहाँ पे phone में पीछे की तरफ हमें quad camera setup देखने को मिलता है साथ में एक LED flash और fingerprint sensor भी पीछे की तरफ दिया गया है और वहीं चले phone के नीचे तो यहाँ पे हमें एक earphone jack C type charging port, speaker grills देखने को मिल जाती है और phone के right side में हमें उपर की तरफ volume rockers और ठीक उसी के नीचे power button देखने को मिल जाता है और चले phone के left side में तो यहाँ पे हमें SIM tray देखने को मिल जाती और guys यहाँ पे हम phone में 299 SIM के साथ एक dedicated SD card slot मिलता है जहाँ पे हम 256GB तक SD card डाल सकते हैं तो guys यहाँ पे हमारा phone boot up होके ready हो चुका है और सबसे first में मैं बात करूँ phone के front side की तो यहाँ पे हमें punch hole notch की साथ single camera देखने को मिलता है जो देखने में काफी खूबसूरत लगता है और वहीं बात करें display की तो यहाँ पे हमें phone में 6.4 inches की HD plus LCD display देखने को मिल जाती है 720p resolution के साथ और guys वहीं बात करें screen to body ratio की तो 90% तक screen to body ratio है और guys यहाँ पे आप देख सकते हैं जो bezels है phone के side से वह काफी हद तक पतले हैं लेकिन जो chin है वह थोड़ा सा मोटा नजर आता है और guys यहाँ पे अभी आप और भी चीज़े देख सकते हैं जैसे जो colors वगरा है screen में वह काफी हद तक बहुत अच्छे तरीके से उगर के आ रहे हैं लाइट ग्राफिक सेटिंग या फिर मीडियम ग्राफिक सेटिंग के साथ खेल पाऊगे और वहीं बात करें फोन के बैटरी की तो यहाँ पर आपको फोन में 5000 एमेज की पावरफुल बैटरी देखने को मिलते हैं कि आपके डिस्प्ले ब्राइटने से आपके नेटरॉक स्पीड अच्छे है या नहीं वैसे तो फोन की बैटरी जो है 5000 एमेज की है जो की काफी पावरफुल है और आपका पूरज दिन बहुत अच्छे से साथ निभाने वाली है और गईावें यहां पर हमें फोन में फिंगरफृν्ट लोग और फेस लोग दोनों ही देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर मैंने दोनों को ही सैट अप कर लिया है अम आपको दोनों टेस्ट करके दिखाता हूँ कि दोनों कि तना farastly और accurately वरक करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जो fingerprint lock है वो बिल्कुल fastly और बिल्कुल accurate तरीके से work कर रहा है जैसे ही मैं tap करता हूं fingerprint sensor पे तो lightning speed से phone unlock हो रहा है और वहीं हम बात करें face unlock की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैं power button पे tap करता हूं तो phone बिल्कुल fastly और बिल्कुल accurate तरीके से अनलोग हो रहा है जहां पे जो face lock है fingerprint lock है बहुत ज्यादा fast work करते हैं और बिल्कुल accurately work करते हैं और वहीं पे बात की जाए इस phone के cameras की तो यहाँ पे हमें back side में quad camera setup देखने को मुलता है जहां पे main camera है 13 megapixel का 8 megapixel का ultra wide angle camera 2 megapixel का camera depth sensing के लिए और 2 megapixel का camera macro mode क camera की तो उससे आप 120 degree तक horizontal pictures click कर सकते हो जो की काफी wide है और बात की जाए front camera की तो यहाँ पे हमें 8 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाता है और गई जो photos की quality है front back camera की वो काफी हद तक अच्छी है अभी आप लोगो अपने phone की screen पे जो photos देख रहे हैं इस phone के front और back cameras की है जो आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है और video quality की बात करो तो वो भी अच्छी है लेकिन जो video की stabilization है वो थोड़ा और अच्छा हो सकती थी और guys वहीं पर बात करें कुछ और camera functions की तो यहाँ पर हमें live photo portrait mode time lapse जैसे functions देखने को मिल जाते हैं लेकिन यहाँ पर हमें slow motion देखने को नहीं मिले और guys अगर मैं camera की setting की बात करो तो यहाँ पर हमें shutter का option मिलता है जहां से जाके हम अपने जो photos क्लिक करने के option है वो change कर सकते हैं जैसे यहाँ पर हम चीज का option select करते हैं तो जैसे हम चीज बोलेंगे तो photo automatic click हो जाएगी या फिर हम volume up and down से photo click कर सकते हैं और उसी के ठीक नीचे ह हमें watermark option मिल जाता है जहां से जाके हम time watermark या फिर phone का model जो है उसका watermark अपनी photos में ला सकते हैं जैसा कि यह भी आपने photo sample में देखा हुगा और guys वहीं पर मैं बात करो video shooting की तो आप phone में 1080p तक video shoot कर सकते हो और guys अगर हम बात करें phone की price की तो यह phone आपको 14,990 रुपे में online और में बताने वाला हूं जो कि आप लोगों को पता होना जरूरी है तो आप मेरे साथ आगे बने दीए video में तो शुरू करते हैं guys सबसे first में मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा यहां पर इस phone में आपको एक i manager करके application मिलने वाली है जो phone की सभी main settings को cover कर दी है तो simply आपको क i manager application को open करना है और जैसे ही आप i manager को open करेंगे तो यहां पर आपको space clean up security scan data monitor या फिर app manager जैसे functions देखने को मिल जाएंगे और space clean up में जाके जो आपकी specific photos है videos है आप चेक कर सकते हो उन्होंने कितना space आपके phone में use किया हुआ है और उसे आप clear कर सकते हो यहां से आप जो है अप आपके सामने सारी settings पूरे तरीके से खुल जाएगी यहां से जाके आप जो है बहुत सारे function आपको देखने को मिलेंगे जैसे आप यहां से unknown numbers को block कर सकते हो message को block कर सकते हो app manager यहां पर आपको देखने को मिल जाता है digital well being parental control यहां पर आपको देखने को मिल जाता है जो की काफ काफ़ी इंपोर्टेंट है डिजिटल वैल बिंग में जाके आप चेक कर सकते हो आपके फोन में क्या कुछ एप्लिकेशन कितने दूर के लिए यूज की गई है क्या कुछ नोटिफिकेशन आपके फोन में आया है या फिर फोन को कितनी बार लोग किया गया है और वहीं उसी क यहां पर पर प्रेंटल कंट्रॉल लगा सकते हो जो कि काफी अच्छी बात है और गाइस महीं से अगर हम यहां से back चलते हैं तो यहां पर हमें और option देखने को मिलते हैं जैसे eenp battery management की option यहां ठीक कर सकते हैं और गाइस अगर फोन ज्यादा हीट अप हो जाता है तो यहाँ पर हमें फोन कूलिंग का भी ओप्शन मिलता है जिससे फोन जल्दी कूल डाउन हो जाएगा और ठीक इसी के साथ में हमें फाइस से बोक्स का ऑप्शन देखने को मिलता है जहां से जाके हम अप यहां से फोड़ा और नीचे चले तो यहां पर हमें इस नेट्रोग स्पीड टेस्ट देखने को मिल जाता है जहां से जाके हम अपने वाइफाई की स्पीड या फिर जो इंटरनेट की स्पीड है सिम की वो सब टेस्ट कर सकते हैं यहां पर आपको बहुत सारे फंक्शन दे पर तो जैसे ही हम होम स्क्रीन पर टैप करके रखेंगे तो हमारे सामने सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी और किस यहां पर सारी अप्लीकेशन एक लिस्ट भी नहीं है इसके बाद हम चलते हैं control panel पे और यहाँ पर मेरे को एक बहुत अच्छी setting देखने को जैसे आप उपर edit के icon पर tap करोगे तो और settings जो है आपके सामने open हो जाएगी control panel की तो यहाँ पर आपको जो है dark mode देखने को मिलता है लेकिन dark mode में होता क्या है सभी application cover नहीं हो प करता है dark mode से ज्यादा better मुझे ग्रेस वाला option लगा तो आप इसे जरूर से ट्राइब करके देखेगा आपको भी बहुत अच्छा लगने वाला है और eyes के लिए बहुत अच्छा है नाइट में अगर हम phone use करते हैं तो इससे ज्यादा effect हमारी आँको पे नहीं पढ़ने वाला पैनल में देखने को मिल जाएंगे और गैस इसके अलावा जो settings बच गई जैसे dynamic effects otg application की full screen setting वो सब हमें settings में देखने को मिल जाएंगी अगर आप लोगों कुछ problem face होती है तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं सो गैस यह थी हमारी आज की video और मैं उमीद करता हूँ आप लोगों को जो भी मैंने बताया वो अच्छे से समझा आ गया होगा आपको यह जो video है अच्छी लगी होगी सो गैस अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे like जरूर कीजेगा और अपने जो views है suggestion है वीडियो को लेकर वो comment box में type कीजेगा So guys thanks for watching this video और अगर अभी आप लोग channel को subscribe करना चाहते हैं जो screen पे channel का logo आ रहा है वहाँ से जाके आप channel को subscribe कर सकते हैं